आज बताने जा रहे हैं प्लॉट नंबर के बारे में कि कौन सा प्लॉट लेने से आपको नुकसान होगा, कौन सा प्लॉट लेने से आपको फ़ायदा होगा। जब हम ज़मीन खरीदने जाते हैं, प्रॉपर्टी खरीदने जाते हैं, मकान खरीदने जाते हैं, तो उसमें प्लॉट नंबर होता है। जो ज़मीन खरीदते हैं तो उस ज़मीन पर जब मकान बनाते हैं तो उसमें जब सेल डीड के कागज़ आप लेते हैं तो कागज़ देखते हैं, रसीद देखते हैं, तो वो कागज़ में प्लॉट नंबर को भी देखना चाहिए कि कौन सा प्लॉट नंबर का हम ज़मीन लेंगे तो हमको फ़ायदा देगा और कौन सा प्लॉट नंबर का हम ज़मीन लेंगे तो हमको नुकसान देगा। कभी-कभी देखे होंगे कोई सा प्लॉट नंबर में मकान बना लेता है तो कभी-कभी लगता है कि भूतिया मकान हो गया, चाहे मकान में रोजी नहीं आ रहा है, बरकत नहीं आ रहा है। तो आज वो मकान कौन सा प्लॉट में बनाना चाहिए आज हम बताने जा रहे हैं। देखिए यहाँ पर प्लॉट नंबर 460, प्लॉट नंबर 460 यहाँ पर है, तो 460 को हम जोड़ेंगे। आई loshugrid के हिसाब से हम बताएंगे कि कौन सा प्लॉट नंबर लेना चाहिए या कौन सा प्लॉट नंबर नहीं लेना चाहिए। तो जब हम ज्योतिष में जीरो को हम लोग नहीं लेके चलते हैं, जीरो को मान के चलिए कि जीरो को हम लोग नहीं लेते हैं, जीरो को नहीं लेते हैं, तो 460 प्लॉट नंबर था तो छः या चार, छः चार दस हो गया। जब दस हो गया तो हम यहाँ पर हम दस लिख लिए, तो दस लिख लिए तो हम जीरो को जब हटा देंगे, ये जीरो को हटा देंगे तो एक नंबर बच जाएगा। तो ये एक नंबर का प्लॉट नंबर ये हुआ, 460 का जोड़ एक नंबर आया तो एक नंबर का प्लॉट हो गया। इसी तरह से जोड़ना है। मान के चलिए कि यहाँ पर 1460 होगा, मान के चलिए 1460 प्लॉट नंबर है तो इसको भी जोड़ना है। छः और चार दस और दस आ एक ग्यारह, तो ग्यारह आवेगा यहाँ पर आपका। ग्यारह को जब हम एक एक दो यहाँ पर दो बन जाएगा। इस तरह से हमको प्लॉट नंबर को जोड़ना है। तो जब इस तरह से प्लॉट नंबर जोड़िएगा तो यहाँ पर एक नंबर निकल के आया, यहाँ पर दो नंबर निकल के आया। तो इसी तरह से जोड़ना है, जीरो को नहीं जोड़ना है। छः और चार दस और एक ग्यारह, तो यहाँ पर ग्यारह हुआ। ग्यारह को आपस में जोड़े एक एक दो, तो यहाँ पर दो नंबर निकल के आया, तो दो नंबर का प्लॉट हो गया और ये एक नंबर का प्लॉट हो गया। तो कभी भी प्लॉट जब खरीदने जाए तो इस तरह से जोड़ लें, कोई और नंबर रहेगा उसको जोड़ लीजिए। अगर डबल डिजिट में आता है जोड़ के यहाँ पर तो सिंगल में लेके आइए, सिंगल में कितना नंबर आता है वही आपका प्लॉट नंबर आप भाग्य नंबर होगा आपका। तो हम आप बताएंगे loshugrid के हिसाब से कि कौन सा आपका प्लॉट नंबर लेने से फ़ायदा होगा और कौन सा प्लॉट नंबर लेने से नुकसान होगा।
एक नंबर का, एक नंबर सूर्या का नंबर है, राजा का नंबर है। ये प्लॉट अगर आप प्लॉट नंबर आपका सूर्या का नंबर आ रहा है, एक नंबर आ रहा है, टोटल जोड़ला पर एक आ जा रहा है, तो ये प्लॉट आप ले सकते हैं, आपको फायदा होगा। उसमें घर मकान बनाइएगा तो कभी रोजी रोजगार में तंगी नहीं होगा। अगर दो नंबर का प्लॉट आ रहा है, टोटल जोड़ला पर जैसे यहाँ दो आया, इस तरह से दो नंबर आ रहा है, तो दो नंबर प्रॉपर्टी का नंबर है, दो नंबर चंद्रमा का है, प्रॉपर्टी का नंबर है। अगर इसमें आप मकान बनाते हैं तो एक दिन ज़रूर आप जो है से ज़मीन और ये मकान के अलावा खरीद सकते हैं और परिवार आपका हरा भरा रहेगा। अगर तीन नंबर प्लॉट नंबर है, तीन नंबर अगर यहाँ पर जोड़ के तीन आ गया तो तीन नंबर प्लॉट नंबर एक गुरु का नंबर है। अगर उसमें मकान बना लिए प्लॉट में तो उसमें आपका जो बाल बच्चे होंगे वो पढ़ा लिखा होंगे, आईएएस अफसर होंगे, मतलब कि इंजीनियरिंग में होंगे, मतलब कि अच्छा पढ़ा लिखा उसमें व्यक्ति आपका बनेगा और उसमें रहेगा। और हर प्लॉट नंबर में जैसे मकान जो बनाए हुए हैं तो मकान हरदम आपका चमकते रहेगा, हरदम रंग पेंट होते रहेगा, मेंटेनेंस में मकान रहेगा। जब तीन नंबर आएगा, जब गुरु का नंबर है, और सोना हरदम में आदमी जो रहने वाला तीन नंबर प्लॉट में होगा तो सोना हरदम में खरीदते रहेगा और कभी भी रोजी रोजगार का तंगी नहीं होने देगा। आप पढ़ा लिखा आदमी होगा उस व्यक्ति में, कोचिंग भी आप अलग ज़मीन लेके मतलब कि खोल सकते हैं। और मतलब कि मान के चलिए कि पूरे पढ़ा लिखा आदमी अच्छा पोस्ट पर रहिएगा। सात नंबर प्लॉट नंबर, सात नंबर एक पारिवारिक नंबर है, परिवार को जोड़ के रखता है। इस सात नंबर अगर डेट और बर्थ में किसी का रहता है तो परिवार से सपोर्ट मिलता है, सहयोग मिलता है। तो ये आपका सात नंबर अगर प्लॉट नंबर है तो घर हरा भरा रहेगा, कभी भी रोजी रोजगार में तंगी नहीं होगा। आप प्लॉट नंबर अच्छा रहेगा, बाल बुतरू से जो है से आपका घर भरा हुआ रहेगा। पाँच नंबर प्लॉट नंबर, पाँच नंबर प्लॉट नंबर हर कोई ले सकता है। पाँच नंबर प्लॉट नंबर हर कोई ले सकता है। अगर पाँच नंबर का प्लॉट नंबर है तो आपका अगल बगल के पड़ोसी से सहयोग मिलेगा। आप भी उठना बैठना अगल बगल के पड़ोसी से हो सकता है। आप कुछ नेता टाइप के भी आदमी हो जाएगा। गांव जवार में अगर वोट मांगने के लिए कोई नेता उता भी आ रहा है तो आपके दरवाज़ा पर ज़रूर रुकेगा और ज़रूर एक गिलास पानी पिएगा। आप पाँच नंबर का प्लॉट नंबर जो होता है ये भी आपका रोजी रोजगार में अच्छा बरकत मिलेगा अगर प्लॉट नंबर आप पाँच नंबर के ले लिए तब।
आठ नंबर, आठ नंबर का प्लॉट नंबर मत लीजिएगा, इस शनि का नंबर है, स्ट्रगल दे देगा आपका। अगर आठ नंबर टोटल जोड़ के यहाँ पर अगर आठ नंबर आ जा रहा है प्लॉट नंबर, तो उसमें बीमारी, जब घर में पैसा आएगा जब कुछ न कुछ बीमारी आ जाएगा, अगल बगल से जो है से आपका पड़ोसी से झगड़ा झंझट चलते रहेगा और कुछ केस मुकदमा में आपका फंस जाइएगा, अगल बगल से कुछ न कुछ केस मुकदमा आपको चलते रहेगा। और इसको भूतिया घर भी बोलते हैं। जब आठ नंबर आपका मकान नंबर आ जाएगा तो उसमें भूतिया घर आपका मान के चलिए कि हो जाए, कुछ न कुछ दुर्घटना वो घर में घटते रहेगा। नौ नंबर प्लॉट नंबर, नौ नंबर एक अगर हम loshugrid इस तरह से बनाते हैं तो इसमें फायर एलिमेंट आता है, तो घर में सुकून नहीं मिलेगा। आपको घर में, परिवार में, अपने में कुछ बाता बातें, लड़ाई झगड़ा, टे, टेंशन बनल रहेगा, एक दूसरे से टेंशन बनल रहेगा। इसलिए कि फायर एलिमेंट होता है, अग्नि तत्व इसको बोलते हैं। सब गर्म मियाज के रहेंगे, हर दम एकदम गर्मी में रहेंगे, बात करेंगे, कोई किसी का बात बर्दाश्त नहीं करेगा। अगर नाइन नंबर आपका प्लॉट नंबर हो जाता है, बहुत पावरफुल नंबर है, तो आपका घर में सुकून नहीं मिलेगा। आगे चार नंबर प्लॉट नंबर, चार नंबर स्ट्रगल का नंबर है, बीमारी का नंबर है। चार नंबर अगर आपका प्लॉट नंबर है तो कभी भी आपका घर ठीक से तो एक तो बनेगा नहीं, अब बन जाएगा तो बीमारी बहुत ज़्यादा रहेगा। जब पैसा लाइएगा जब कोई ना कोई बीमारी ढुक जाएगा, आपको तंगी हालत एकदम में बनेले रहेगा। कभी कभी तो इतना तंगी कर देगा कि एक एक रुपया ला आप तरस जाइएगा। जब आपका चार नंबर प्लॉट नंबर रहेगा तो आप पड़ोसी से भी वातावरण ठीक नहीं बना रहेगा। मान के चलिए कि आपका गोतिया नैया से भी आपको वातावरण ठीक नहीं रहेगा। अगर चार नंबर प्लॉट नंबर है तो आपस में झगड़ते रहिएगा, बीमार रहिएगा, बूढ़ा बुजुर्ग होगा वो ज़्यादा बीमार रहेगा, बीमारी से ज़्यादा इसमें आदमी मरेगा, आप परेशान रहेगा जब चार नंबर प्लॉट नंबर रहेगा तो। अगर date of birth में चार नंबर है तो loshugrid से हिसाब से दौलत का नंबर है, अगर प्लॉट नंबर है तो ये आपको नुकसान देगा। नाम से अगर डेट और नाम अगर लिखते हैं और चार नंबर आता है तो उसमें भी आपको नुकसान देगा। ये चार नंबर कभी कभी नुकसान भी देता है। और अगर date of birth में है तो आप ये प्लॉट नंबर ले सकते हैं, date of birth में रहेगा तभी ही प्लॉट नंबर ले सकते हैं चार नंबर का। और date of birth में चार नंबर नहीं रहेगा तो चार नंबर के प्लॉट नंबर नहीं लीजिएगा, नहीं तो इतना स्ट्रगल दे देगा, इतना परेशान आपको कर देगा कि मकान आपका बिक जाएगा। आज फिर आप बताते हैं loshugrid के हिसाब से। loshugrid के हिसाब से आप बताते हैं कि मकान कौन सा राजयोग बना देता है।
अब यहाँ पर आ जाता है चार नंबर का भूमिका। जब चार नंबर का भूमिका यहाँ पर आ जाता है, छः नंबर, पाँच नंबर और चार नंबर, ये छः नंबर और पाँच नंबर और चार नंबर मिल के ये पंद्रह नंबर बना देता है। जब ये पंद्रह नंबर बन जाता है तो पंद्रह के आप छः नंबर बनता है। जब पंद्रह को आपस में जोड़ेंगे तो छः बन जाता है। जब छः बन जाएगा तो ये राजयोग बन गया। ये छः बन गया तो राजयोग बन गया, वो घर का राजयोग बन जाता है। ऐसा अगर घर प्लॉट नंबर मिल जाए तो माला माल हो जाइएगा, कभी रुपया का कमी नहीं रहेगा। हरदम लगेगा कि बरकत उस उसमें पैसा का बारिश हो रहा है घर में। जब राजयोग बन जाएगा प्लॉट नंबर से छः पाँच चार, ये अगर किसी का डेट और बर्थ में भी है तो राजयोग बनता है। जब राजयोग बनता है तो अगर प्लॉट लेने जा रहे हैं, आपका डेट और बर्थ में अगर ऐसा बन जाता है नंबर, अगर ऐसा बन जाता है नंबर, मान के चलिए कि छः सौ पैंतालीस हो गया तो आपका ये नंबर आ गया। तो इस तरह से आपका राजयोग बन जाएगा। जब इस तरह से जब नंबर बन जाएगा, चाहे चार पाँच छः रहेगा प्लॉट नंबर, तो आपका राजयोग बन जाएगा। तो जब राजयोग बन जाएगा तो कभी धन के कमी नहीं होगा वो प्लॉट नंबर में। देखिए छः नंबर यहाँ हम उस वक्त नहीं बताए थे, छः नंबर अगर टोटल खाली जोड़ के छः आता है तो वो भी आपका दौलत का नंबर है, कभी आपका पैसा नहीं घटेगा। आपका वो प्लॉट में कभी भी आपका पैसा नहीं, अगर कम भी कमाई हो रहा है थोड़ा पर भी पैसा रहेगा। बाकी छः नंबर अगर खाली आ रहा है तो यहाँ पर आपका डेट और बर्थ में, किसी का घर में डेट और बर्थ में अगर जो मुखिया घर का है और ओकर डेट और बर्थ को अगर टोटल को जोड़ते हैं तो तीन नंबर आ जाता है। और चाहे तो यहाँ पर तारीख में अगर तीन नंबर आ जाता है, तारीख जो जो तारीख के जन्म लेता है उसमें तीन नंबर आ जाता है, तब आपको छः नंबर का प्लॉट नहीं लेने पड़ेगा। इसलिए कि छः या तीन, जब हम तीन यहाँ पर लिखते हैं ऐसे करके, यहाँ पर तीन हो गया और यहाँ पर छः हो गया, तो ये आपका तीन का और छः का दोनों का पीठ एक तरफ हो जाता है। जब छः नंबर टोटल आपका डेट और बर्थ को जो जो जन्म लिया है छः नंबर आएगा, चाहे छः तारीख के जन्म रहेगा तो तीन नंबर का प्लॉट मत लीजिएगा। और जब तीन नंबर टोटल जोड़ के आएगा, चाहे तीन तारीख के जन्म आएगा, टोटल डेट और बर्थ को तीन अगर जोड़ के आता है तो आप फिर छः नंबर का प्लॉट नहीं लीजिएगा। ये दोनों अंक दूसरे से एंटी अंक है, जबकि दोनों का पीठ एक तरफ हो जाता है, तो दोनों लगता है कि एक दूसरे से गुस्सा है। हाँ, प्लॉट ले सकते हैं छः नंबर के, मान के चलिए कि घर में तो दस गो पाँच गो सदस्य है तो कोई के नाम से भी ले सकते हैं। हम अब आगे फ्लैट नंबर लेने के लिए, अपार्टमेंट है, फ्लैट है, बंगला है, तो पहले प्लॉटे नंबर देखिएगा, यह नहीं कि बंगला नंबर देखिएगा, उसके दरवाज़ा पर जितना नंबर है वो देखिएगा, नहीं, प्लॉटे नंबर मेन है। मेन प्लॉट नंबर से ही आपका जो है से जो घर बनाइएगा उसमें आपको सुकून मिलेगा। प्लॉट नंबर ही आपका जो है से डेट और बर्थ से जुड़ेगा। तो आप सात नंबर का प्लॉट कोई भी ले सकते हैं, कोई भी डेट और बर्थ के। एक नंबर का कोई भी डेट और बर्थ के ले सकते हैं, दो नंबर का कोई भी डेट और बर्थ के ले लेते हैं, पाँच नंबर का कोई भी डेट और बर्थ का आदमी प्लॉट नंबर ले सकते हैं। अगर कोई भी प्लॉट में आठ, पाँच और दो बन जाता है, ये भी आपका सिल्वर लाइन बन जाता है, तो ये भी प्लॉट अगर मिल जाता है आठ, पाँच और दो, तो आपका प्लॉट में समझिए कि पैसा कभी कमी नहीं रहेगा, कभी दुख बीमारी नहीं रहेगा। इस तरह से आप प्लॉट नंबर अगर आप जोड़ लीजिएगा, जोड़ के जितना भी आएगा तो उसको दो गो आएगा नंबर, उसको सिंगल डिजिट में ला के आप जो है से प्लॉट नंबर आप अपना देख सकते हैं। इसको टोटल को जोड़ के ग्यारह लाया तो सिंगल आया दो नंबर, और चार नंबर और आठ नंबर और नौ नंबर का प्लॉट कभी भी मत लीजिएगा, टोटल जोड़ के नहीं आना चाहिए। देखिए हम राजयोग के बारे में भी बताए हैं तो टोटल जोड़ के चार नंबर नहीं आता है, टोटल जोड़ला पर पंद्रह आता है। और पंद्रह के अगर हम आपस में जोड़ते हैं एक या पाँच को तो छः बन जाता है। टोटल जोड़ के चार और टोटल जोड़ के आठ और टोटल जोड़ के नौ नहीं आना चाहिए। अगर और सब नंबर आ रहा है, अगर टोटल जोड़ के तीन आ रहा है तो अपना डेट और बर्थ देख लीजिएगा कि उसमें छः नंबर मेरा है कि नहीं है। ये टोटल जोड़ के छः आ रहा है कि छः तारीख के जन्म नहीं ना है, तो अब ये नहीं लीजिएगा, दूसरे प्लॉट लीजिएगा नंबर का। तो आप जब प्लॉट लेते हैं, उसमें मकान बनाते हैं, तो अगर अगर प्लॉट नंबर को जांच के लेते हैं तो वही मकान आपके लिए खुशहाली दे देगा, पैसा दे देगा, दौलत दे देगा, कभी भी आपका सुकून के ज़िंदगी उसमें रहेगा। अगर प्लॉट नंबर गलत अगर तरीका से हो गया, date of birth से मैच नहीं कर रहा है, आपका जीवन से मैच नहीं कर रहा है, तो आपको वही प्लॉट नंबर आपको इतना परेशान कर देगा, इतना घर परेशान कर देगा कि आपको लगेगा कि भूतिया घर हो गया है, इसमें जब से आए हैं हम परेशान रहते हैं। अगला वीडियो में हम फिर बताएंगे किसी और नंबर के बारे में। मेरा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।